हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं SSC phase 9 के जो आपके एग्ज़ाम हुए थे उनकी जो आंसर की है वो कब तक आपकी आ सकती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पर्पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप सब देख ही चुके हैं, ये एक नोटिस है selection post examination phase 9 2021 के जो रिगार्डिंग है ये नोटिस है और इसके अंदर लिखा गया है due to announcement of central election, election के कारण state of examination has decided to postpone the selection post examination, यानी कि इलेक्शंस जो हो रहे हैं यूपी के अंदर उनके, उनके लिए जो है पोस्टपोन कर दिए गए हैं एग्ज़ाम सिलेक्शन पोस्ट के। और ये किन किन स्टेट के पोस्टपोन कर दिए गए थे? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और आपका पंजाब। और ये आपके एग्ज़ाम जो हुए थे इन स्टेटों से अलग वो 2 फरवरी से 10 फरवरी तक आपके एग्ज़ाम हुए थे। आप इसके अंदर देख सकते हैं। अब जो इन तीन स्टेट के एग्ज़ाम होने हैं आपके, वो आपके 14 से 16 मार्च के बीच में आपके एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे। इसका जो एडमिट कार्ड है वो आपको जल्दी ही वेबसाइट पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप जो भी लोग यूपी से या फिर उत्तराखंड से या फिर पंजाब से आपके आपने फॉर्म फिल किया था उनके लिए ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। और अगर मैं बात करता हूँ आंसर की के बारे में तो फोर्टीन्थ और सिक्सटीन्थ यानी कि सिक्सटीन्थ मार्च को आपका लास्ट एग्ज़ाम होगा। 16 मार्च के लगभग 2 वीक बाद या फिर आप मान के चलिए कि 10 दिन बाद जो है आपकी आंसर की जो है आंसर की जो है वो अपलोड कर दी जाएगी और आप इजीली चेक कर पाएंगे सभी स्टेट की आंसर की 10 दिन के बाद आपकी अपलोड कर दी जाएगी। क्योंकि SSC का ये रहा ही है कि वो एग्ज़ाम ख़त्म होने से 10 दिन बाद आपकी आंसर की जो है रिलीज़ कर देता है। अभी तक आंसर की इसलिए नहीं आ पाई थी क्योंकि 3 स्टेट के जो हैं एग्ज़ाम अभी तक बाकी थे, जो कि 16 मार्च तक आपके जो हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे और उसके 10 दिन के बाद आपकी जो है आंसर की आपके सामने आ जाएगी। यानी कि अगर मैं बात करता हूँ आंसर की कब तक आ जाएगी, तो आप मान के चलिए कि 25 मार्च तक, 25 मार्च से 30 मार्च के बीच आपकी जो आंसर की है वो आपको देखने के लिए मिल सकती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.